नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Crescent education classes में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अच्छी तैयारी कर रहे होंगे आगामी एग्जाम की। आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि स्पेशल पोस्ट के बारे में दोस्तों, जो कि कुछ समय पहले dsssb के द्वारा रिलीज की गई थी। पोस्ट का नाम है statisticalassistant यानी कि सांख्यिकीसहायकभर्ती। दोस्तों इस पोस्ट के लिए आप अभी भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कुल कितने पद रहने वाले हैं, इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होगी, एज लिमिट क्या है, कितनी आपको फी पड़ेगी, इसका परीक्षा पैटर्न क्या रहेगा, सबके बारे में दोस्तों डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट इसके सिलेबस के बारे में भी दोस्तों आज हम जानेंगे, क्योंकि सिलेबस दोस्तों इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में नहीं दिया गया है। ऐसे में बहुत सारे छात्रों की क्वेरी आ रही थी कि सर इसका सिलेबस तो है नहीं, हम किस वे में प्रिपेयर करें। तो आज हमने दोस्तों एक अनऑफिशियल सिलेबस भी इसका डिजाइन किया है जो आपके सामने अभी हम प्रेजेंट करेंगे। डेफिनेटली आपको दोस्तों ये मदद करेगा, क्योंकि दोस्तों ये प्रीवियस क्वेश्चंस पेपर के आधार पर ही है। तो आज की दोस्तों वीडियो काफी डिटेल रहने वाली है, इसको अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप दोस्तों इसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारा दूसरा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है जैन की मैथमेटिक्स। उसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से जाके आप दोस्तों उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहां पर दोस्तों इस, अ, पोस्ट रिलेटेड दोस्तों आपको वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे dsssb के नोटिफिकेशन के बारे में। दोस्तों ये 31/7/2023 को दोस्तों ये नोटिफिकेशन निकला था। एडवर्टीजमेंट नंबर है टू ऑब्लिक ट्वेंटी थ्री और ये दोस्तों आपकी ओपनिंग डेट हुई थी 17/8/2023, यानी 17 अगस्त 2023 से दोस्तों ये फॉर्म निकलने स्टार्ट हुए थे। और आप देख सकते हैं इसका जो क्लोजिंग डेट है वो आपका है 15/9/2023, यानी कि 15 सितंबर तक दोस्तों आपके पास मौका रहेगा। और ये सबसे बढ़िया बात है कि दोस्तों यहाँ पर अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको दोस्तों एक बढ़िया प्लेस में जॉब मिलेगी और आपको बहुत अच्छा एक्सपोजर मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि दोस्तों प्रमोशन भी काफी अच्छे हैं। तो ये मौका दोस्तों मिस मत करिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके पोस्ट कोड की। यह है सिक्सटी ऑब्लिक ट्वेंटी थ्री और statisticalassistant की दोस्तों पोस्ट निकली है। ये निकली है प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत। कई सारे डिपार्टमेंट है दोस्तों, वहां पर statisticalassistant की पोस्ट निकलती है, उनमें से एक डिपार्टमेंट है प्लानिंग डिपार्टमेंट, वहां पर भी statisticalassistant की पोस्ट निकली है। कुल मिला के दोस्तों अगर आप वैकेंसी की बात करें तो 244 इसका आंकड़ा है दोस्तों, और इसमें से अनरिजर्व के लिए 111 पोस्ट निकली है, ओबीसी के लिए 63, एससी के लिए 28 और एसटी के लिए 18 और ईडब्ल्यूएस के लिए 24 पोस्ट दोस्तों यहाँ पर निकली है। अब सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। इसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए। आप पोस्ट ग्रेजुएट होनी चाहिए स्टैटिस्टिक्स में या फिर ऑपरेशनल रिसर्च में, मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स में या फिर अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स में। पहले तो आप इसमें आप सीधे-सीधे आपको इंक्लूड कर दिया जाएगा। अगर आप इनमें से किसी में पीजी नहीं है, मान लेते हैं अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं इकोनॉमिक्स में या फिर मैथमेटिक्स में या फिर कॉमर्स में लेकिन आपको एक सब्जेक्ट के रूप में आपने या तो ग्रेजुएट लेवल पर या फिर एक पेपर के रूप में आपने स्टैटिस्टिक्स को पढ़ा होना चाहिए। जैसे आप अगर मान लेते हैं पीजी मैथमेटिक्स हैं तो पीजी मैथ्स में दोस्तों सब्जेक्ट तो आपका मैथ्स है, लेकिन आपने हो सकता है जैसे आपने पहला जो सेमेस्टर होता है वहां पर आपने स्टैटिस्टिक्स पढ़ी हो, मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स, वो आपकी अंक तालिका में मेंशन होना चाहिए। अगर वो मेंशन है तो आप इसके लिए बेधड़क अप्लाई कर दो, अगर नहीं पढ़ा है तो फिर बेकार है अप्लाई करना। तो आप पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप इकोनॉमिक्स में हैं और आप एज ए पेपर आपने स्टैटिस्टिक्स पढ़ा है तो आप इसके लिए अप्लाई जरूर कर पाएंगे, ठीक है ना। अदरवाइज आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं स्टैटिस्टिक्स से, ऑपरेशन रिसर्च या फिर मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स से या फिर अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स से, तब तो आप डायरेक्टली अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों ये जैसे पीजी अगर आप इकोनॉमिक्स से हैं तो आपने एक पेपर के रूप में स्टैट कभी ना कभी पढ़ी होनी चाहिए और वो आपकी अंक तालिका में भी मेंशन होना चाहिए। ऐसी मैथमेटिक्स में देखिए, मैथमेटिक्स में हम एक मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स पढ़ते हैं फर्स्ट ईयर में, ठीक है, तो वहां पर अगर वो आपने पढ़ा हुआ है या फिर आपने ओआर पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो आपका दोस्तों चल जाएगा काम, ठीक है। वैसे देखा जाए तो ओआर से बेटर है कि स्टैटिस्टिक्स ही लिखा हुआ है तो स्टैटिस्टिक्स ही होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपने जैसे मान लेते हैं आपने ग्रेजुएट लेवल पे स्टैटिस्टिक्स किया हुआ है, मतलब कि फिजिक्स मैथ स्टैटिस्टिक्स करते हैं कई लोग ग्रेजुएट लेवल पे, और आपने मान लेते हैं एमएससी मैथ से किया हुआ है, उसमें भले ही आपने स्टैट नहीं पढ़ी तो भी आपका चल जाएगा। जैसे आपने एक ग्रेजुएट लेवल पे स्टैट में भी अगर आपने पढ़ा हुआ है तो भी आपका काम चल जाएगा। साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रेजुएट लेवल पर आपने अगर एक सब्जेक्ट पूरा स्टैटिस्टिक्स के रूप में पढ़ा हुआ है तब तो और भी बढ़िया, तो आपका काम चल जाएगा। तो ये दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके अलावा एक और नोट है, the candidates who have passed statistics as one subject of the paper, subject including quantitative method, technique of costing and statistics, basic statistics, business statistics, introduction to statistics at graduation, post graduation level are also available. यानी कि दोस्तों अगर आपकी ग्रेजुएट लेवल पे या फिर पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे दोस्तों ये पेपर भी लिखे हुए हैं, जैसे मान लेते हैं आपने बेसिक स्टैटिस्टिक्स लिख दिया या फिर बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स जैसे कि इकोनॉमिक्स वाले, ठीक है ना, ये तो अगर आपने वो लिखा हुआ है कॉमर्स वाले, जैसे मान लेते हैं कोई कॉमर्स वाला एम ए, एम ए कॉमर्स उसके लिखा हुआ है कि भैया बिजनेस स्टैटिस्टिक्स पढ़िए, तो भी आप दोस्तों क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से टेक्निक और कॉस्टिंग एंड स्टैटिस्टिक्स अगर ये पढ़ा हुआ है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। स्पेशली दोस्तों जो कॉमर्स वाले होते हैं इनके सब्जेक्ट में ये लिखा रहता है, ठीक है ना। तो ये सब दोस्तों आप यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपके स्टैटिस्टिक्स कहीं ना कहीं लिखा होना चाहिए, चाहे वो ग्रेजुएट की डिग्री हो चाहे आपकी पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री हो, और पोस्ट ग्रेजुएट इसमें मस्ट है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए और आपने ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे स्टैटिस्टिक्स आपने पढ़ी भी होनी चाहिए और वो आपकी अंक तालिका में मेंशन होनी चाहिए। तो एक क्लियर कट दोस्तों आपके सामने मैं ये, इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बता रहा हूँ।
बाकी दोस्तों इसमें आपके से डिजायरेबल है working knowledge of computer. Working knowledge of computer का कोई सर्टिफिकेट वर्टिफिकेट नहीं चाहिए आपको। Experience nil, desirable nil. Okay, pay scale आपका इसका लेवल सिक्स है दोस्तों, बहुत अच्छा है। ग्रेड पे बयालीस सौ अच्छा खासा है। ग्रुप बी की पोस्ट है, नॉन गजेटेड है, नॉन मिनिस्ट्रियल पोस्ट है दोस्तों आपकी। सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों इसमें जो एज है दोस्तों वो तीस साल है। तो काफी सारे लोगों के लिए दुख की खबर है, लेकिन तीस साल जो बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जो थर्टी ईयर्स में अभी नहीं पहुंचे होंगे तो उनके लिए तो बेस्ट है। लेकिन दोस्तों अगर आप किसी कैटेगरी से आते हैं तो फिर आपको दोस्तों डेफिनेटली रिलैक्सेशन मिलेगा। रिलैक्सेशन कितना मिलेगा अभी देखते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें एज रिलैक्सेशन की, तो एज रिलैक्सेशन आपको डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में मिल जाएगा। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करेंगे पाँच साल का दोस्तों मिल जाएगा, यानी कि आप पैंतीस साल तक अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है ना। ओबीसी से हैं तो दोस्तों आपको मिल जाएगा तीन साल का रिलैक्सेशन। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है तब तो आपको दस साल का मिल जाएगा। यहाँ पर आपका तैंतीस हो जाएगा, यहाँ पर आपका चालीस हो जाएगा, यहाँ पर आपका पैंतालीस हो जाएगा। सिंपली आप उसको जोड़ते चले जाओ, तीस में आप जोड़ेंगे तो तैंतालीस हो जाएगा, इस तरह से दोस्तों, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों अगर आप डिपार्टमेंटल सर्विस में हैं या फिर आप रेगुलर गवर्नमेंट सर्वेंट है with least three continuous service में, तो भी दोस्तों आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। तो लेकिन इसमें भी दोस्तों आपका जो मतलब आपकी जो पोस्टिंग होनी चाहिए दिल्ली के अराउंड पे होनी चाहिए, इसमें कुछ रूल है। तो इसी तरह से एक्स सर्विस मैन है तो उनके लिए तीन साल का है, ठीक है। और इसी तरह से स्पोर्ट्स पर्सन है तो उनके लिए पाँच साल का दोस्तों है। फिर इसमें भी दोस्तों जैसे एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो टेन ईयर्स का, तो इस तरह से आपको दोस्तों मिल जाएगा यहाँ पर। तो बाकी हम बात करें मेनली दोस्तों ऊपर के तीन ही है, वहाँ पर या ऊपर के तीन चार जो कॉलम है वहीं पर ही दोस्तों आपको रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाएगा। अब दोस्तों हम बात करेंगे इसकी एग्जामिनेशन स्कीम यानी कि इसकी परीक्षा पैटर्न के बारे में। देखिए इसका जो एग्जाम है दोस्तों वो रहेगा वन टीयर का, ठीक है। ये जो पोस्ट कोड है दोस्तों हमारा उसके अकॉर्डिंग हमने निकाला है sixty twenty three, sixty oblique twenty three है दोस्तों। ऊपर अगर आप देखें तो सिक्सटी ऑब्लिक ट्वेंटी थ्री वाला ही था। तो यही इसकी एग्जामिनेशन स्कीम है दोस्तों। आपका वन टीयर में एग्जाम होगा, दो घंटे का आपको समय मिलेगा। पहले दोस्तों इसका पेपर ऑफलाइन होता था, अब दोस्तों ऑनलाइन होगा, यानी कि सीबीटी मोड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है ये। इसके में आपसे 200 एमसीक्यू पूछने जाने वाले हैं और इसमें जो मार्क्स है वो भी दोस्तों आपके 200 ही होंगे। और आपको दोस्तों यहाँ पर डिस्क्रिप्ट तो नहीं है, तो आपका जो ग्रैंड टोटल है दोस्तों आपका 200 का रहने वाला है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे सेक्शन ए की। तो जो सेक्शन ए है दोस्तों उसमें आपके क्या क्या रहने वाला है। देखिए इसमें जनरल अवेयरनेस रहेगी, ठीक है, और इसके अलावा दोस्तों इसमें रहेगी general intelligence and reasoning ability, arithmetical and numerical ability, test of Hindi language और इसके अलावा टेस्ट ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज। दोस्तों ये आपके पास टोटल रहने वाला है। हर किसी को पांच दोस्तों इसके पार्ट है, हर कोई ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का दोस्तों रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों जो सेक्शन बी है इसमें ही सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है लोगों को। ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे दोस्तों इसमें, और ये दोस्तों आपके जो पोस्ट की क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग ही दोस्तों इसमें सिलेबस रहने वाला है। यानी कि जैसे आपकी जब क्वालिफिकेशन में स्टैटिस्टिक्स मांगी जा रही है तो यहाँ पर दोस्तों आपको स्टैटिस्टिक्स ही देखने को मिलेगी। तो ये जो सेक्शन बी है इसको लेकर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है। बाकी जैसे ये जनरल अवेयरनेस है, general intelligence and reasoning ability, arithmetical and numerical ability, इसके अलावा Hindi का टेस्ट हो गया, टेस्ट ऑफ इंग्लिश हो गया, इसके बारे में तो लोग फिर भी थोड़ा क्लियर रहते हैं।
इसमें आपका 20 20 20 20 मार्क्स के हो जाएंगे, तो कुल मिला के 100 मार्क्स का ही हो गया। और 100 मार्क्स का दोस्तों आपका जो सब्जेक्ट है वो रहने वाला है। अब दोस्तों हम बात करेंगे मोड ऑफ सिलेक्शन की कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा। दोस्तों केवल आपने एक एग्जाम देना होगा, वन टीयर एग्जाम, उससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसमें आपके दो पेपर हैं, ऑलरेडी हमने बता दिया, जिसमें सेक्शन ए है और सेक्शन बी है। और कुल मिला के दोस्तों आपको इसमें दो घंटे का समय मिलने वाला है। ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि आपको कितने परसेंट लाना अनिवार्य है। जनरल अगर आप कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं तो आपको 40 परसेंट लाना अनिवार्य है, ओबीसी में 35 परसेंट, तीस परसेंट दोस्तों आपको लाना अनिवार्य होगा। अभी किस तरीके से होगा ये भी मैं आपको बता। इसमें दोस्तों आपने एक चीज ध्यान में रखनी है कि अगर जितनी भी आप टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लाइक statisticalassistant या जितने भी है, सबसे पहले आपको दोस्तों मैंडेटरी है कि आपने टीयर वन एग्जाम में आपने अप्लाई करना है। और दोस्तों इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि सेक्शन जो बी है, जो कि आपका डोमेन है सब्जेक्ट स्पेसिफिक, वहां पर दोस्तों आपका कोई भी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं होंगे। कहने का मतलब है कि जो क्वालिफाइंग मार्क्स का जो क्राइटेरिया दोस्तों वो सेक्शन बी में अप्लाई होगा, सेक्शन ए में अप्लाई नहीं होने वाला है। ये दोस्तों आपने दोस्तों ध्यान में रखना है। हालांकि दोस्तों जब आपका जो फाइनल सिलेक्शन होगा वो सेक्शन ए और सेक्शन बी के मार्क्स के आधार पर ही होगा। कहने का मतलब ये है कि जो सेक्शन ए है उसमें आपको 40 परसेंट लाना अनिवार्य नहीं है, वहां पर कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं है। लेकिन जो सेक्शन बी है वहां पर आपको 40 परसेंट दोस्तों लाना अनिवार्य होगा, ठीक है। यानी कि अगर वहां पर 100 नंबर का पेपर है तो आपको 40 नंबर तो दोस्तों लाने ही लाने पड़ेंगे वहां पर, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको लाने अनिवार्य नहीं है, यहाँ पर आप कितने भी लाओ, लेकिन जो फाइनल मेरिट बनेगी दोस्तों वो 200 मार्क्स में से ही बनने वाली है, ठीक है। मतलब कि ये मेरिट में भी दोस्तों ये मार्क्स ऐड होंगे। तो यहाँ पर आपको मिनिमम 40 परसेंट का क्राइटेरिया लाना होगा। और यहाँ पर दोस्तों आपने क्या करना होगा कि आप कोई कितने भी मार्क्स ले आओ, और जो फाइनल सिलेक्शन होगा वो टोटल जितने अंक हैं उनके आधार पर दोस्तों होगा। नेगेटिव मार्किंग आपकी होगी 0.25 का आपका मार्क्स कटेगा हर रॉन्ग आंसर के लिए। इसके अलावा दोस्तों एक और बहुत ज़्यादा प्रश्न है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जो कि बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। कैंडिडेट दोस्तों आपका क्या होना चाहिए, सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। अब इसमें कई सारे लोग पूछेंगे सर मैं मैं यूपी का हूँ, मैं मध्य प्रदेश का हूँ, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? सभी लोग दोस्तों इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों इसकी एप्लीकेशन फ़ी कितनी पड़ेगी, सौ रुपये की दोस्तों आपको फीस पड़ेगी इसमें, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप वुमेन कैंडिडेट्स हैं, candidate belonging to schedule caste, schedule tribe, ठीक है, या फिर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है, एक्स सर्विसमैन कैटेगरी है, इनको दोस्तों कोई भी फीस नहीं पड़ेगी। अब दोस्तों एक एनालिसिस कर लेते हैं। dsssb ने दोस्तों एक एडवर्टीजमेंट पहले भी निकाला था, ये निकाला था दोस्तों इन्होंने 2017 में। अब 2023 में दोस्तों इसका एडवर्टीजमेंट आया है। 2017 में दोस्तों जब इसका एडवर्टीजमेंट आया तो उसमें कुल कितने पोस्ट निकली थी, तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें कुल मिला के अगर आप देखें तो दो दोस्तों वैकेंसी निकली थी। और इसमें दोस्तों अगर मैं बात करूं जैसे dsssb का एक 2017 में दोस्तों निकला था और इसके अलावा दोस्तों एक निकला था 2019 में, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं कि जो पहले एडवर्टीजमेंट निकला था वो उसमें 260 पोस्ट थी, बाद में दोस्तों उसमें हो गई थी 273 वैकेंसी। तो इसमें अनरिजर्व के लिए दोस्तों यहाँ पर 79 थी, बाद में दोस्तों कितनी हो गई थी अनरिजर्व की 88 हो गई थी, ठीक है ना। ओबीसी की यहाँ पर 102 थी पोस्ट और आप देख सकते हैं कि उस समय पर अनरिजर्व के लिए 88 पोस्ट थी और अभी की बात करें तो अनरिजर्व के लिए दोस्तों ट्रिपल वन पोस्ट है। कहने का मतलब है कि इस समय पर भले ही पोस्ट की संख्या कम है, 244 पोस्ट है, लेकिन अनरिजर्व कैटेगरी के लिए दोस्तों जो पोस्ट की संख्या वो पिछले के मुकाबले ज़्यादा है। पहले 273 वैकेंसी में अनरिजर्व में 88 पोस्ट थी, जबकि इस बार 244 में अनरिजर्व के लिए 111 दोस्तों पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है, ठीक है ना। तो पहले दोस्तों क्या था कि dsssb का जो एडवर्टीजमेंट था वो आपका 260 पोस्ट के लिए निकला था, उसके बाद फिर इसको रिवाइज किया गया, फिर 273 पोस्ट के लिए दोस्तों एडवर्टीजमेंट निकाला गया था, जिसमें अनरिजर्व की 88 पोस्ट थी और ओबीसी की दोस्तों बहुत थी, 102 पोस्ट थी। तो यहाँ पर ओबीसी की कम है, इस बार 63 है, इस बार अनरिजर्व की पोस्ट दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा है, यानी कि जनरल कैंडिडेट्स की पोस्ट इस समय पर ज़्यादा है। और एक बार मैं दोस्तों इसकी कट ऑफ भी आपको बता दूं। इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे इसके रिजल्ट की। तो यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हैं दोस्तों कि जो अनरिजर्व का दोस्तों जो कट ऑफ गई थी वो गई थी 91.75, ओबीसी की आप देख सकते हैं 70.75। अब आप देख सकते हैं ये आपकी गई है आउट ऑफ 200, 200 में से 91.75। इस तरह से जो आप शेड्यूल के शेड्यूल कास्ट के हैं दोस्तों उनके लिए 72 गई थी, एसटी की 60.25, इसके अलावा ओएच की 65.5, इस तरह से वीएच की 60 और एचएच की नॉट अवेलेबल और ये सब बाकी नॉट अवेलेबल था। तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर जो कट ऑफ है दोस्तों वो गिर गई थी 91.75। अब दोस्तों हम बात करेंगे इसके सिलेबस के बारे में। अब दोस्तों हम बात करेंगे इसके सिलेबस के बारे में। दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं ये statisticalassistant का अनऑफिशियल सिलेबस है दोस्तों, मैं आपको पहले ही बता रहा हूं। ये हमने दोस्तों जो इसका सेकंड पार्ट बी है इसका अनऑफिशियल सिलेबस बनाया है। पहला जो पार्ट ए है, पार्ट ए में मैंने आपको पहले ही बता दिया, इसमें दोस्तों आपके 100 नंबर की आपकी जीके, जीएस, रीजनिंग, Hindi और इंग्लिश आने वाली है। हर किसी को पाँच पाँच मार्क्स, हर किसी को बीस बीस मार्क्स दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। तो उसकी प्रिपरेशन तो आप कर सकते हैं, उसका तो कोई भी जनरल पेपर उठा के देख लो तो उसे आपको पता लग जाएगा। मेनली दोस्तों जो दिक्कत है वो है पार्ट बी को लेकर कि पार्ट बी का क्या सिलेबस दोस्तों रहने वाला है। अब पार्ट बी में दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं, इसमें आपके आने वाली है स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। आप इसमें कोई भी भ्रम में ना रहें, इसमें आपकी केवल और केवल दोस्तों आपसे स्टैटिस्टिक्स पूछी जाने वाली है। स्टैटिस्टिक्स में कुछ पोर्शन आपका मैथ्स का रहेगा, लेकिन मैथ्स का दोस्तों आप मान के चलिए कि वो भी स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत ही आता है, ठीक है ना। तो स्टैटिस्टिक्स और मैथमेटिक्स इसका ही दोस्तों इसमें कॉम्बिनेशन रहने वाला है। मेन जो पोर्शन रहेगा वो स्टैटिस्टिक्स का ही रहेगा। तो इसका सिलेबस क्या है दोस्तों मैं आपको बता दूं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो अनऑफिशियल सिलेबस है ये दोस्तों हमने बनाया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें सबसे पहले आपकी आती है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। इसके अलावा दोस्तों इसमें आएगी प्रोबेबिलिटी थ्योरी, डिस्ट्रीब्यूशन थ्योरी आएगी, estimation and test of hypothesis आएगा। इसमें मैथ्स का जो पार्ट देख सकते हैं वो है मैट्रिक्स, और इसके अलावा ऑपरेशन रिसर्च। ऑपरेशन रिसर्च में दोस्तों जैसे कि आपने देखा होगा लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स आती हैं दोस्तों, वो इसके अंतर्गत आएगा। सैम्पलिंग थ्योरी आएगी, डिजाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट आएगा, vital statistics and time series analysis दोस्तों ये आती है, और इसके अलावा इकोनॉमिक स्टैटिस्टिक्स दोस्तों इसके अंतर्गत आएगी। ठीक है, तो एक बार दोस्तों जरा सा देख लेते हैं क्या क्या आएगा। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत क्या क्या आता है। देखिए सबसे पहले डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में दोस्तों आपके स्टैटिस्टिक्स में इंट्रोडक्शन होता है, लिमिटेशन, डिस्ट्रस्ट है, collection, classification and presentation of data आता है, ग्राफ्स होते हैं, चार्ट्स, डायग्राम जैसा आपने पढ़ा होगा, बार डायग्राम, ठीक है। इसके अलावा चार्ट्स होते हैं किस टाइप के, हिस्टोग्राम होता है, ogive, tabulation of data, frequency data, ठीक है ना। तो ये दोस्तों आपका इसके डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में पहले स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत आता है। इसके अलावा डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में दोस्तों मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आती है, इसमें आपने पढ़ा होगा मीन मीडियन मोड है, एवरेज है, ठीक है, arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean, ठीक है। इसके अलावा पार्टीशन वैल्यू में जैसे आपके क्वार्टाइल, डेसाइल, परसेंटाइल, ये सभी दोस्तों इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इसमें ये तो हो गया मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। इसके बाद आएगा मेजर ऑफ डिस्पर्सन, इसमें आपका रेंज है, क्वार्टाइल डिवीजन है, mean deviation, standard deviation, measure of relative dispersion, ये दोस्तों आपके सभी इसके अंतर्गत आएंगे। इसके बाद फिर आपका आता है मोमेंट्स, इसमें आपका स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस आएगा। डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोमेंट्स आते हैं, उनके रिलेशनशिप है, स्क्यूनेस, कर्टोसिस, ठीक है, और measure of skewness and kurtosis, Pearson coefficient of skewness, Bowley coefficient of skewness, ये सभी दोस्तों इसके अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में आपका कोरिलेशन रिग्रेशन भी आपको देखने को मिलेगा। इसमें जैसे लीनियर रिग्रेशन है, मल्टीपल रिग्रेशन है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट है, ठीक है, ये सभी दोस्तों इस रैंक कोरिलेशन है, मेजर ऑफ एसोसिएशन एट्रीब्यूट्स, ये सभी दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट दोस्तों है जो यूनिट में यूनिट वाइज दोस्तों में डिवाइड किया है प्रोबेबिलिटी थ्योरी। प्रोबेबिलिटी थ्योरी में दोस्तों आपको सभी कुछ देखने को मिलेगा, जैसे कि इसमें आपका एडिशन थ्योरम है, मल्टीप्लिकेशन थ्योरम है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है, Bayes theorem, total probability theorem है, रैंडम वेरिएबल क्या होता है, एक्सपेक्टेशन क्या होता है, moment generating function, sequence of random variable, independence of random variable, law of large number, central limit theorem, इसकी एप्लीकेशन दोस्तों ये सब प्रोबेबिलिटी थ्योरी में आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद दोस्तों प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन आ जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन थ्योरी के अंतर्गत आएंगे। इसमें आपका डिस्ट्रिक्ट डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन है, तो इसमें जैसे कि आपके, क्योंकि आपके अलग-अलग टाइप के डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, जैसे कि एक डिस्क्रीट होता है, फिर कंटिन्यूस होता है, ठीक है ना। तो डिस्क्रीट में आपके जैसे बाइनोमियल है, Poisson distribution, geometric, negative binomial, hyper geometric and multinomial distribution, ये सब दोस्तों इससे आते हैं और इससे संबंधित क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। फिर कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन आते हैं, जैसे कि इसमें यूनिफॉर्म आता है, एक्सपोनेंशियल आता है, गामा, बीटा, लॉग, नॉर्मल, logistic, Weibull distribution, bivariate normal distribution, ये सभी दोस्तों इसके अंतर्गत आते हैं। फिर आते हैं सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें आपके स्टूडेंट्स टी डिस्ट्रीब्यूशन है, F distribution, chi square distribution, ये सभी दोस्तों इसके अंतर्गत देखने को मिलेगा। इसके बाद फिर एस्टिमेशन है, टेस्ट ऑफ हाइपोथेसिस, इसमें आपके estimation, basic property of estimator है, कॉन्सेप्ट ऑफ सफिशिएंसी है, U M V you are है, completeness method of estimation, test of hypothesis इसमें आपको देखने को मिलेगी, जिसमें हम नल हाइपोथेसिस को चेक करते हैं। तो टू टाइप्स ऑफ एरर है, सिग्निफिकेंस लेवल है, पावर ऑफ टेस्ट है, test based on normal, T chi square and F distribution, ये सब दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आती है दोस्तों अगली सैम्पलिंग थ्योरी। सैम्पलिंग थ्योरी में दोस्तों जैसे कि आपका कॉन्सेप्ट ऑफ पॉपुलेशन है, इसमें आपकी सभी तरह की सैम्पलिंग आएगी दोस्तों, जैसे कि आपकी probability sampling, non probability sampling techniques, ठीक है, और stratified random sampling, system sampling, multi stage sampling, sampling and non sampling error दोस्तों इसमें आपको देखने को मिलेगा। मैं थोड़ा जल्दी बता रहा हूँ, फिर भी आप इसको देखते हुए चले जाओ, आपको पढ़ना इसी में से ही है, इसी में से ही आपका स्टैटिस्टिक्स का पेपर दोस्तों बनने वाला है, ठीक है ना। डिजाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट है, इसमें दोस्तों आपकी एनालिसिस ऑफ वेरिएंस है, सीआरडी है, ठीक है ना, आरबीडी है, ठीक है, और ये रैंडम रैंडमाइज ब्लॉक डिजाइन होता है, ठीक है, जैसे आप फील्ड है, फील्ड में जैसे आप डिजाइनिंग का होता है ना एक्सपेरिमेंट, उसी से संबंधित होता है दोस्तों। तो इसको हम एनोवा को एनालिसिस ऑफ वेरिएंस बोलते हैं, ठीक है। इसी तरह से आपके एलएसडी होता है, लेटिन स्क्वायर डिजाइन होता है, फैक्टोरियल डिजाइन है, बीआईबीडी है, स्प्लिट प्लॉट टेक्निक है, ये सभी दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये फंडामेंटल ऑफ अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत आता है सारा का सारा, ठीक। इसके बाद फिर वाइटल स्टैटिस्टिक्स है। वाइटल स्टैटिस्टिक्स में दोस्तों आपको सारे के सारे जैसे वाइटल स्टैटिस्टिक्स जैसे कि जनसंख्या से संबंधित होता है, तो उसमें से आपको रेट्स है, ratio of vital, birth rate, death rate, सब दोस्तों आपको मिलेगा। Mortality and fertility, measurement of mortality, fertility, centre mortality rate, ये सभी दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आ, इसके अलावा इसमें टाइम सीरीज एनालिसिस आपको देखने को मिलेगी, जैसे इसमें आपकी इकोनॉमिक टाइम सीरीज है, इसके डिफरेंट कंपोनेंट है, एडिटिव एंड मल्टीप्लिकेटिव मॉडल, ठीक है, ट्रेंड है इसमें, सीजनल इंडेक्स है, ये सबको दोस्तों आपको देखने को मिलेगा वाइटल स्टैटिस्टिक्स। इसके बाद दोस्तों एक आती है इकोनॉमिक स्टैटिस्टिक्स। इकोनॉमिक स्टैटिस्टिक्स में दोस्तों आपको सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसमें हम देखते हैं इंडेक्स नंबर देखने को, और एप्लीकेशन है, इसके अलावा लिंक एंड चेन रिलेटिव है, इसके अलावा simple aggregate and weight average method है, लास्पेयर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये methods, Laspeyres and Paasche and Fisher's index number है, ठीक है ना। तो ये ये पैके हो गया और लास्पेयर्स हो गया, फिशर्स हो गया, ये इससे संबंधित दोस्तों आपके बहुत ज़्यादा प्रश्न आते हैं। Time and factor reversal test हो गया इंडेक्स नंबर में, ये सब आपकी इकोनॉमिक स्टैटिस्टिक्स। अब ये ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स है दोस्तों, ये उत्तराखंड में तो आपकी आती है, लेकिन dsssb में भी इसके आने के चांसेस रहेंगे, लेकिन यहाँ आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती है, इसलिए भी दोस्तों मैंने इसमें स्टार लगा रखा है। इसमें जैसे कि आपका इंट्रोडक्शन है इंडियन स्टैटिस्टिकल सिस्टम, जैसे कि सीएसओ है, एनएसएसओ है, सेंसस, नेशनल इनकम स्टैटिस्टिक्स, दोस्तों ये इसके अंतर्गत आती है। मतलब कहने का मतलब है कि स्टैटिस्टिक्स की कहाँ कहाँ ब्रांचेज हैं, एनएसएसओ के अंतर्गत क्या क्या आता है, सीएसओ के अंतर्गत क्या क्या आता है, ठीक है। अब तो सीएसओ की जगह पे एनएसओ हो गया है, नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस हो गया है, ये सब चीज़ें दोस्तों आपको देखने को थोड़ा सा मिलेंगी यहाँ पर, ठीक है ना।
तो ये ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत आता है। कहने का मतलब ये है कि ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स में जो आपकी मॉस्पी है, MOSPI, ठीक है, ministry of statistics and planning जो डिपार्टमेंट है उसके अंतर्गत जो जो चीजें चल रही है वो दोस्तों आपने यहाँ पर पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना कि आप इसकी जो नॉलेज है आप इसको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से काफ़ी सारी चीज़ें इनकी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो थोड़ा सा आप इसको दोस्तों थोड़ा पढ़िएगा, ठीक है। ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स आप मतलब जनरल, ये जनरल नॉलेज के संबंधित क्वेश्चन, ये हो सकता है कि दोस्तों जो आपके ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स है वो जो जनरल नॉलेज वाला पेपर है वहां पर आपको देखने को थोड़ा सा मिल जाए। इसके अलावा देखिए मैट्रिसेस, ये तो आपकी आपको पता ही है मैट्रिसेस तो आपने अगर आप एमएससी मैथ्स वाले हैं तो आपको पता है कि क्या क्या आता है मैट्रिक्स में, लेकिन जो भी आएगा दोस्तों ग्रेजुएट लेवल का आएगा, ठीक है। Elementary operation of matrix, inverse of matrix, row, rank column matrix. इसके अलावा दोस्तों रैंक ऑफ मैट्रिक्स निकालना, eigen vector, eigen value, characteristic equation of matrix, ठीक है, ये सब दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। जनरली मैट्रिक्स में यही आता है, ठीक है। इसके बाद आती है ऑपरेशन रिसर्च। तो इसमें आपके various type of operation problem है, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम है, ठीक है, एलपीपी है, सिंप्लेक्स मेथड है, ठीक है, डुअल प्रॉब्लम है, डुअलिटी है, ये सब दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। तो ये सब दोस्तों आपका ऑपरेशन रिसर्च में आएगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें मैंने एक टॉपिक नहीं रखा है, वो है स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल, तो वो भी दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है। ऑन एन एवरेज दोस्तों यहाँ पर आपको ये सारी चीजें आपको देखने को मिल सकती है। स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल भी दोस्तों आप थोड़ा सा पढ़ सकते हैं, उसको मैंने हालांकि यहाँ पर मेंशन नहीं किया है क्योंकि उससे संबंधित मुझे प्रश्न दिखे नहीं, लेकिन फिर भी आज के समय पे हमें प्रिपेयर रहना चाहिए, हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी पढ़ना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि उससे संबंधित भी आपको प्रश्न देखने को मिल जाए। अब बारी आती है कि इसको आप पढ़ेंगे कैसे। देखिए इसके लिए बहुत कुछ अच्छी बुक्स हैं, जैसे मैं आपको पहले ही बता दूं, कुछ बुक्स के मैं आपको नाम बताता हूँ जैसे आप जो इसके लिए पढ़ना चाहेंगे। सबसे पहले तो देखिए अगर आप मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स पढ़ना चाहते हैं तो एक S C Gupta and V K Kapoor की बुक आती है, S C Gupta and V K Kapoor, ठीक है, आप इस बुक को जरूर परचेज करें। ये one of the best book है दोस्तों, S C Gupta and V K Kapoor. इससे दोस्तों आपको फंडामेंटल ऑफ मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स आपकी काफी कंपेयर हो जाएगी। इसके अलावा आपकी एक आती है fundamental of applied statistics, applied statistics भी इनकी भी बुक आती है, ठीक है, आप इसको भी ले सकते हैं। अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स में इन्हीं की बुक आती है अप्लाइड। देखिए ये तो हो गई मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स और ये हो गई अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स, तो आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक प्रोग्राम स्टैट्स, देखिए एक आती है प्रोग्राम्ड, प्रोग्राम्ड स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, प्रोग्राम स्टैटिस्टिक्स, ये आती है बाय बी एल अग्रवाल, इसको भी आप ले सकते हैं। ये एमसीक्यू करने के लिए बेस्ट है, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियरिंग के लिए दोस्तों आपने S C Gupta, V K Kapoor and applied statistics, इसको बोलते हैं fundamental of applied statistics. Mathematical statistics में सिंपली आप स्टैटिस्टिकल टेक्निक सीखते हैं दोस्तों। फंडामेंटल ऑफ अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स का मतलब है कि जो आपने स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स जो सीखी आपने उसको आप अप्लाई कैसे करेंगे। तो जैसे इसमें स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल है, या फिर आपका दोस्तों ये जो आपने इससे पहले दोस्तों जैसे कि रैंडम सैम्पलिंग है या फिर बी आई बी डी है, ब्लॉक डिजाइन है, ये सब दोस्तों आपको उसमें देखने को मिलेगा। टाइम सीरीज एनालिसिस है, कहने का मतलब है स्टैटिस्टिक्स का व्यवहारिक जीवन में उपयोग, तो उसको क्या बोलेंगे, अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स बोलेंगे। तो वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये कुछ बुक्स हैं दोस्तों जो कि मेरी तरफ से है। इसके अलावा दोस्तों एक और अगर आप चाहें तो बिजनेस स्टैटिस्टिक्स भी ले सकते हैं। अगर आप कॉन्सेप्ट आपको एकदम आसानी से समझने हैं तो एक बिजनेस स्टैटिस्टिक्स की बुक आती है बाय एस पी गुप्ता, ठीक है। This is also very very good book from my point of view, क्योंकि एस पी गुप्ता की जो बुक है काफ़ी आसान लैंग्वेज में है और ये uh, जो कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए डिज़ाइन की गई, तो बड़े आसानी से वो उसको पढ़ सकते हैं, बड़ा आसान इसमें दिया होता है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और बाकी दोस्तों आप चाहें तो हमारा जो जैन की मैथमेटिक्स वाला चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिए। कोशिश हम करेंगे दोस्तों कि वहाँ पर आपके लिए इससे संबंधित क्लासेस दोस्तों अपलोड करें। और इसके अलावा दोस्तों हमारा जो कोर्स है वो दोस्तों वो भी हम जरूर लॉन्च करेंगे dsssb के लिए, और वहां पर तो दोस्तों आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में देखने को मिलेंगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि दोस्तों इसमें आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।